यार अब तो 15 अगस्त भी चला गया बॉस। अब ये आखिरी WAKEUP CALL है, आखिरी घंटी है, जिस जिसको जागना है इस CAT के लिए 2023 के लिए, उसे अब जाग जाना चाहिए। बिकॉज अब 15 अगस्त से 26 जनवरी यानी 15 अगस्त से 26 जनवरी के बीच का जो टाइम पीरियड है उसमें आपका या तो आपका करियर बनेगा या नहीं बनेगा। बिकॉज ये टाइम पीरियड सबसे क्रूशियल होता है। जबकि 26 जनवरी से 15 जनवरी के बीच हम नॉर्मली मेहनत करते हैं, बट ये टाइम पीरियड ऐसा है जिसमें हमें रिजल्ट भी मिलेगा, एग्जाम भी होगा और अगर मेहनत की होगी तो फ्रूटफुल रिजल्ट्स भी मिलेंगे। And then we could see कि हाँ हमारे हाथ में कुछ ना कुछ पॉजिटिव आने वाला है। अगर इसके बाद भी अगर हम कोई भी बहाने बना रहे हैं, किसी के पेट में दर्द है, किसी के कान में दर्द है, किसी के सर में दर्द है, अगर हम ये सब करके अब दिनों को वेस्ट करेंगे तो फिर कोई उम्मीद नहीं बचेगी CAT 2023 की। Then you are already preparing for CAT 2024। और ये सेम कहानी हर साल होती है, इसमें कोई नई बात नहीं है। पहले तो ये समझिए कि अब ये गेम यहाँ से लास्ट के 100 Days में आईक्यू से ज्यादा ईक्यू का होने वाला है। आप आईक्यू के लिए मेहनत कर सकते हो, लेकिन ईक्यू जो होता है ना, इमोशनल क्वोशेंट, यहाँ पे अब इस रेस में वो जीतता है जो इमोशनली स्ट्रांग है। बिकॉज काफी लोगों को क्या होता है, वो मेहनत तो बहुत करते हैं, लेकिन एक मॉक में, दो मॉक में या चार मॉक में जैसे ही खराब स्कोर आता है वो डिमोटिवेट इतना हो जाते हैं कि उनका खुद का कॉन्फिडेंस हिल जाता है। आपको ये समझना होगा कि ये सारी जर्नी, ये सारा गेम इसी बात पर डिपेंड करता है। बिकॉज CAT ये चेक करता ही है, ये टेस्टिंग है ही इस पार्ट में कि आप कितने इमोशनली या मेंटली स्ट्रांग हो। यू हैव टू learn कि स्कोर्स का ग्राफ ऊपर नीचे हमेशा रहेगा। आज स्कोर अच्छा है, कल स्कोर खराब आएगा। I know a lot of student जिनका लास्ट मॉक लाइक CAT से एक दिन पहले मॉक दे रहा है और स्कोर टोटल 40 भी नहीं क्रॉस कर रहा, and ultimately they got 99 plus Percentile. ऐसा एकदम से नहीं हुआ, they were actually working hard, लेकिन कभी-कभी ऐसा हो जाता है। You should try to find the reasons कि ऐसा क्यों हुआ कि आपका स्कोर एकदम से इतना नीचे गिर गया। अगर आपका स्कोर 70 80 प्लस जा रहा है और एकदम से ट्वेंटीज थर्टीज में आ जाए, तो ये एक एबरेशन है, एक डेविएशन है, which is not your actual score. लेकिन आपको एनालाइज करना चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ, and you should try to improve that part. अब एक मैच से या एक स्कोर से किसी प्लेयर को आप डिफाइन नहीं कर सकते। कोहली ने 3 साल तक एक भी सेंचुरी नहीं बनाई। बहुत बार बड़े-बड़े प्लेयर जीरो पे आउट हो जाते हैं, डजंट मीन कि वो जीरो के ही लायक हैं। You have to understand, because यहाँ के बाद इन 100 Days में आपको इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरीके के motivation की बहुत जरूरत पड़ने वाली है, क्योंकि ये सारा गेम ही motivation और ईक्यू का होने वाला है। आईक्यू के लिए तो आप मेहनत कर ही रहे हो ऑब्वियसली, जिस जो मेहनत नहीं कर रहा वो motivation से भी कुछ नहीं कर सकता। ठीक है, ये मैसेज उन लोगों के लिए है जो ऑलरेडी मेहनत कर रहे हैं फिर भी थोड़े डिमोटिवेट हो जाते हैं कि सर मैं जितना मेहनत कर रहा हूँ उतना स्कोर मेरा नीचे जा रहा है।
इट हैपेंस यार, it happens with everyone. 100 Percentile 99.99 सबके साथ ये होता है। ये जर्नी रहेगी ऐसी, एक बार आपका बढ़ेगा नवंबर में, अक्टूबर में, फिर कम हो जाएगा। तो क्या आप हमेशा खुद पे डाउट करते रहोगे? लेकिन motivation का पॉइंट यहाँ पे ये था कि जितने भी नेगेटिव थॉट्स हैं आपकी लाइफ में, आपके आसपास जितने भी नेगेटिव बंदे हैं, जो भी आपको नेगेटिविटी फैलाते हैं या नेगेटिव थॉट्स देते हैं कि भाई तेरा तो होगा नहीं, उन सबको अपने से दूर करिए। चाहे आपका स्कोर कितना भी खराब है, try to analyse and try to fight back. जितनी बार आप गिरोगे आपको हर बार अपने पैरों पर खुद से खड़े होना होगा। That is this game. और अगर आप एक बार भी खड़े होने से मना कर दोगे, that is the time when you will say कि I quit. And most of the students October आते आते क्विट कर देंगे। यही इसका एक बहुत बड़ा रीजन है। So you don't have to quit, never quit, give your best. अगर आप मेहनत कर रहे हो ना तो गारंटी है कि आपको एक ना एक अच्छा कॉलेज जरूर मिलेगा, 100% मिलेगा। I can tell you one example from our own student जिसने बहुत मेहनत की बट CAT उतना अच्छा नहीं गया जितना जाना चाहिए था। लेकिन द बेस्ट थिंग वाज कि most of the students CAT का जैसे ही स्कोर खराब देखते हैं वो क्विट कर देते हैं। अब उसके बाद उनमें हिम्मत ही नहीं बचती कि आगे के Exams की तैयारी करें। बट उस बंदे ने उसके बाद भी अपनी मेहनत जारी रखी, दिन रात उतनी ही मेहनत की जितनी CAT में थी। द रिजल्ट वाज कि उसके बाद जितने एग्जाम आए, चाहे वो SNAP का हो, एस आई बी एम पुणे हो, S C M H R D हो, N M I M S हो, एक्सएल आर आई का हो, जिसमें एच आर एम हो, बी एम हो, सारे एग्जाम लाइन से उसने क्लियर किए हैं and then finally that person got into XLRI, which is also one of the top 5 B-Schools यार। लेकिन ये आसान काम नहीं है। हम मॉक्स में इतना डिमोटिवेट हो जाते हैं, एक्चुअल CAT में जब स्कोर खराब आता है ना, तब तो हिम्मत बचती ही नहीं है। तो आप समझिए ये गेम कितना डिफिकल्ट होने वाला है, अब ये गेम किस क्रूशियल स्टेज पर पहुंच गया है। तो प्लीज एक तो आज के बाद ये फालतू के बकवास कि मैं पतंग उड़ा रहा हूँ, मैं हवाई जहाज उड़ा रहा हूँ, मेरे सर में पेट में कुछ भी दर्द है, ये सब फालतू की बकवास है। देखिए हेल्थ इश्यूज हैं, ऑब्वियसली आपको ब्रेक्स लेने चाहिए। ज्यादा बड़ा इशू है तो आप लीजिए, वो कोई इशू नहीं, लेकिन आप बिना बात की बहानेबाजी का समय अब चला गया। आपके पास 100 दिन है, इसमें से हर दिन आप कैसे वेस्ट कर रहे हो या यूटिलाइज कर रहे हो आपके ऊपर डिपेंड करता है, एंड इसी के ऊपर आपका सारा स्कोर बेस करेगा। ठीक है, रेगुलरली मॉक्स दीजिए इररिस्पेक्टिव ऑफ कि आपका क्या स्कोर आ रहा है। Every time you fall you have to be a stronger person than the initial version of yours, and that is what we call self ace. आप खुद को हर बार बेहतर करने की, सेल्फ को एस करने की कोशिश करिए। That is this game. If you do this then ये श्योरिटी है कि आप बहुत अच्छा परफॉर्म करोगे and you will surely get a very good college. So please understand, now there are no excuses, no फालतू का time waste, social media, Insta, Netflix, Prime Video वगैरह ये सब बंद कर दीजिए।
अब हम उस स्टेज पर आ गए हैं जहाँ पे आपके पास गिर के, या मतलब वैसे गिर के नहीं, जो गैप्स में गायब होकर वापस आने का समय नहीं है। और जो लोग अब स्टार्ट कर रहे हो उनके पास तो ऑब्वियसली कोई टाइम नहीं है। They have to make sure they put in every day six to seven hours every day, including obviously your classes. और ये गेम ऐसा कुछ कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यार, CAT के एग्जाम को इतना हवा बना रखा है, नॉर्मल लोग ही से निकालते हैं। आप ही में से बहुत सारे लोग इसी एग्जाम में, इसी डिमोटिवेशन और इन सब दुख दर्द से गुजरने के बाद इतनी अच्छी Percentile लाओगे that you won't even believe कि यार ये मेरा ही स्कोर है। दैट हैपन्स। बहुत अच्छे कॉलेजेस में, एफएमएस में, एबीसी में होने के बाद भी लोगों को डाउट होता है कि मेरा कैसे हो गया। एक्चुअली में it's not a miracle, it's the result of their consistent hard work. So please आप बस मेहनत करते रहिए और आपका रिजल्ट जरूर आपको मिलेगा। अगर आपको फिर भी दिक्कत हो रही है तो आप इस बेसिक पर स्टिक करिए ना। हम कितनी बार बात कर चुके हैं, आप सिर्फ इस बेसिक पे रहिए कि मुझे 80 Percentile टच करना है, 90 टच करना है। आप 7 4 5 या 8 6 6 इन क्वेश्चंस पे फोकस करिए विद 100% एक्यूरेसी। ऑब्वियसली एक आधा एक आधा क्वेश्चन एक्स्ट्रा करिए, लेकिन यार 60 नंबर नहीं आ रहे, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। ये मेरा हर बार का यही हर वीडियो में मैं बोल रहा हूँ, आप 8 6 6 इतना तो कर ही सकते हो। आपकी पिकिंग पर फोकस करिए, मॉक को एनालाइज करिए, रेगुलरली मॉक्स दीजिए। अब तो हफ्ते में कम से कम 2 मॉक देने चाहिए, बिकॉज यहाँ से 35-40 मॉक्स चाहिए ही चाहिए। So let's take this pledge today. आज ये डिसाइड करना है कि बॉस अब हमें इस CAT को क्रैक करना ही करना है कम व्हाट में। So let's get going guys, all the very best.